हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Anita K.s kitchen में। तो आपने ब्रेड तवा पिज़्ज़ा तो बहुत ही खाए होंगे। आपको ये रेसिपी देख के सारे रेसिपी आपने सारे तरीके भूल जाएँगे, ये तरीके आप देख के। तो इसको बनाने के लिए हमें कोई झंझट नहीं है, कोई परेशानी नहीं। तो चलिए अब शुरू करते हैं।
तो आज हम लेके आए हैं आप सबके लिए ब्रेड तवा पिज़्ज़ा की रेसिपी, जो कि बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और जो मार्केट से पिज़्ज़ा लाते हैं ना, एकदम स्वाद आपको ऐसे ही मिलेगा, उससे भी बल्कि ज़्यादा ही, क्योंकि हम घर पे जो भी कुछ बनाते हैं ना तो मार्केट से ज़्यादा स्वादिष्ट बनते ही है। तो चलिए इसको शुरू करते हैं, बनाते कैसे हैं। तो हम ले लिए हैं तावा, गैस और चालू कर लिए हैं। तावा को हल्का गर्म कर लेंगे, मीडियम हाई फ्लेम पे कर देंगे। उसके बाद हम बटर लगा लेंगे, हल्का से इसमें बटर लगाएँगे। पूरे तवा में आप चाहे तो फ्राई पैन भी ले सकते हैं, उसमें भी आप बना सकते हैं रेसिपी को। तो हमने तवा ही लिए हैं, आप तवा भी बना सकते हैं, हर एक घर में फ्राई पैन तो होता नहीं है, तवा तो नॉर्मली सबके घर में होता है। हमने क्रीज कर लिए हैं, सारे ब्रेड को इसके ऊपर रख देंगे। तो जितना आप एक बार में सेक सकते हैं उतना सेक लीजिए। तो हमारा सारे ब्रेड आ गया इसमें। इसको मीडियम हाई फ्लेम पे एक तरफ से पूरा क्रिस्पी करके सेकेंगे। तो आप अभी सेक रहे हैं तो एक मिनट के लिए सेकने दीजिए इसको। तो हमने एक मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पे सेके हैं, तो इसको हम पलट लेंगे। तो हल्का से देख सकते हैं कलर चेंज हुआ है, ज़्यादा नहीं हुआ है। तो एक तरफ से हम इतना ही रखेंगे। अभी पहले हम बटर लगा लेते हैं। तो गैस को मीडियम हाई फ्लेम पे ही रखिएगा। इसके ऊपर बटर लगा लेते हैं। तो इस साइड से भी हम हल्का सा गर्म हो गया होगा, पलट के सेक, इस साइड भी हम बटर लगा लेते हैं। तो एक तरफ से हम अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे, एक तरफ से हम इस ऊपर से अब हम ऐसे ही रहने देंगे, सिर्फ बटर लगा के छोड़ देते हैं। नीचे अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। हमने बटर लगा दिए हैं। अब इसको हल्के हाथों से इस तरीके से दबा दबा के सेक लेते हैं। हम चेक कर लेते हैं इधर से, अभी नहीं हुआ है। इसको खूब अच्छे से क्रिस्पी कर लेते हैं।
तो हमने एक मिनट के लिए सेक लिए हैं, अब चेक कर लेते हैं इसको। तो देख सकते हैं जितना क्रिस्पी करना था उतना हो गया है। अब और चाहते तो और क्रिस्पी कर सकते हैं। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसको हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। तो अब हमने निकाल लिए हैं। जिस तरफ़ से हमने क्रिस्पी करके सेके थे तो उस तरफ़ से हम पलट के इस पे डाल देंगे एक एक चम्मच पिज़्ज़ा सॉस। जितना हो रहा है एक चम्मच, डेढ़ चम्मच जो भी लग रहा है उतना पिज़्ज़ा सॉस इस पे डाल लीजिए। अब इसको हम अच्छे से हिला लेंगे। तो सारे को हम इसी तरीके से फैला के ले लेंगे। तो हमने सारे पे फैला के ले लिए हैं। अब कुछ ले लें सब्ज़ियाँ, तो टमाटर, प्याज, ये मोटी वाली मिर्च है, तीखी नहीं है। आपके पास शिमला मिर्च हो तो वो यूज़ कर सकते हैं, हमारे पास नहीं थे तो हमने मोटी वाली मिर्च यूज़ कर रहे हैं। अब इसके ऊपर हम फैला लेंगे। तो जितना आप सब्ज़ियाँ भरना चाहते हैं उतना भर लीजिएगा। तो इसी तरीके से हम सारे में सब्ज़ियाँ डाल लेंगे। तो हमने सब्ज़ियाँ डाल दिए हैं। अब डाल देंगे चीज़। हमने मोज़रेला चीज़ यूज़ कर रहे हैं, आपके पास जो भी चीज़ हो वो यूज़ कर सकते हैं। तो हमने चीज़ डाल दिए हैं। अब हम डाल देंगे रेड चिली। अगर बच्चों को दे रहे हैं, बच्चे के लिए बना रहे हैं तो बिल्कुल भी रेड चिली ना डालें, ये बहुत ही तीखी होती है। अब हम डालेंगे ओरिगेनो, तो हमने पैकेट वाली ले रहे हैं।
हमने सारा चीज़ डाल दिए हैं ओरिगेनो, रेड चिली सारा चीज़ डाल दिए, ओके है। अब हम इसको सेक लेते हैं।
अब हम ले लिए हैं तावा।
फिर से वही है। तो अब हम इसको हल्का सा गर्म होने देते हैं। अब इसमें हम थोड़ी सी फिर से बटर से क्रीज कर देते हैं। सिर्फ़ हल्का सा तवा गर्म हो, ज़्यादा नहीं कीजिएगा। हमने बटर से क्रीज कर दिए अच्छे से। अब जो हमने पिज़्ज़ा बना के रखे थे, ब्रेड पिज़्ज़ा, इसको आराम से इसके ऊपर डालेंगे। हमने डाल दिए मीडियम हाई फ्लेम पे ढक के। तो हम ढक के मीडियम हाई फ्लेम पे चार से पाँच मिनट पकने देंगे। अब या तो लो फ्लेम कर लीजिए, मीडियम हाई फ्लेम पे कर लीजिए। चार से पाँच मिनट इसको पकने दीजिए।
तो अब इसको हम चेक कर लेते हैं। तो ये हमारा ब्रेड पिज़्ज़ा बनके तैयार हो गया। देखने में इतना सुंदर लग रहा है, खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट बना है। थोड़ी सी रेड चिली डाल लेंगे ओरिगेनो डाल लेंगे ताकि खुश टेस्ट और ही ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो ये हमारा तैयार हो गया, सर्व कर लेते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बने, नीचे से देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं लगा है, जला है बिल्कुल भी नहीं। तो ये बन के तैयार हो गया। पूरा फैमिली एंजॉय कीजिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जो सब्सक्राइब नहीं कर रखे प्लीज़ सपोर्ट मी। देखने।